चलिए बच्चों देखिए प्रश्न स्टार्ट करते हैं। प्रश्न संख्या सेकंड, यानी कि प्रश्न संख्या हमारी कौन सी, दो, क्वेश्चन नंबर सेकंड। तो क्वेश्चन सेकंड क्या कह रहा है, find the distance between the pair of point. Same question है हमारे पास, डिस्टेंस निकालनी है between two point. Distance formula आपने याद कर लो बस जल्दी से, है ना, और याद भी करने की जरूरत नहीं है, चार छह क्वेश्चन करोगे सॉल्व, अपने आप दिमाग में बैठ जाएगा, सेट हो जाएगा। ठीक है, क्या करना है, X one minus X two का whole square plus Y one minus Y, Y two का होल स्क्वायर, यही काम करना है बस, और कोई काम नहीं करना है। अब यहाँ पे एक्स वन देखो क्या है, ये वाई वन ये है, एक्स टू ये है, वाई टू ये है। ठीक है, समझ आ गया प्रश्न। ठीक है, अब देखो क्या करो, इसमें minus five minus minus one है तो ये प्लस वन हो जाएगा का whole square plus Y one, Y one की वैल्यू बेटा सात और वाई टू की वैल्यू माइनस थ्री का होल स्क्वायर, और ये किसके अंदर चल रहा है बेटा, सब स्क्वायर रूट है, स्क्वायर रूट लगेगा तो लगाए रखो। अब देखो इसमें कितना बचा, माइनस फोर का होल स्क्वायर प्लस यहाँ कितना बचेगा, यहाँ भी बचा हमारा कितना, चार, चार का होल स्क्वायर, ये कितना हो गया, चार चौक सोलह, ये कितना हो गया, चार चौक सोलह, और ये कितना हो गया टोटल हमारा, बत्तीस हो गया। कितना हो गया बेटा, थर्टी टू हो गया। अब थर्टी टू को कैसे लिख सकते हैं, देखो यहाँ के अनुसार कैसे लिखोगे बताओ। थर्टी टू जब ये चीज़ समझ ना आए तो क्या करते हैं हम, साइड में एक काम करो, थर्टी टू के फैक्टर करो, दो से काटेंगे, ठीक है, दो एकम दो, दो छक्के बारह, सोलह दूनी बत्तीस होते हैं, आठ, ठीक है, दो से काटा फिर दो, मतलब चार बार कटेगा, चार, और फिर दो से दो, और फिर दो से एक, ठीक है। तो यहाँ पे जोड़े बनाओ, कितने जोड़े बनेंगे देखो, एक जोड़ा बना, दो जोड़ा बना, तो दो जोड़े बाहर आ जाएंगे, एक दो अंदर रह जाएगा। कहने का तात्पर्य है कि इसको कैसे लिख सकते हैं हम, अंडर रूट में दो गुना दो गुना दो गुना दो गुना दो गुना दो, ये लिखा जा सकता है बत्तीस को, और इसका पेयर बाहर आता है, पेयर बाहर ले आओ तो दो दो बाहर आ जाएंगे हमारे, एक बार आएगा गुना दो बार आ गया, पेयर मतलब एक ही बार निकलता है, ठीक है। अंदर क्या बचेगा, दो बचेगा। अब ये क्या हो गया बाहर, बाहर हो गया हमारा फोर अंडर रूट टू, तो डिस्टेंस कितनी आ गई, फोर अंडर रूट टू आ गई, फोर अंडर रूट टू हमारी डिस्टेंस निकल आई। अब ग्राफ पे भी देखोगे, इसे देखना चाहोगे सब बताओ, देखो देखते हैं ये लाइन कहाँ पे थी और कैसी थी और कैसे हमने डिस्टेंस इसकी कैलकुलेट करी है। देखो पॉइंट प्लॉट करके देखो जरा, माइनस सात कॉमा पाँच, माइनस पाँच कॉमा सात, माइनस पाँच, माइनस पाँच कहाँ है भाई, माइनस पाँच मतलब एक्स की वैल्यू माइनस पाँच ये रही है ना, तो यहाँ पे नहीं, अब और सात है, सात पॉजिटिव है तो मतलब लगभग यहाँ आएगी, ये आई, ठीक है, क्योंकि यहाँ छः है हमारा, सात यहाँ हो जाएगा, ठीक है। और दूसरी वैल्यू, दूसरी क्या है, माइनस एक, माइनस एक और तीन, माइनस एक और तीन, ये रहे। तो ये वाली डिस्टेंस है बेसिकली वो, है ना बच्चों, कौन सी डिस्टेंस है हमारी, ये है। ये डिस्टेंस हमने कैलकुलेट करी है कुल मिला के, ये डिस्टेंस हमने कैलकुलेट करी है, ये डिस्टेंस आई है हमारी कितनी, फोर अंडर रूट टू। तो ऑप्शन कौन सा सही होगा देख के बताओ जरा। फोर अंडर रूट टू है, बिल्कुल है, ऑप्शन नंबर सी हमारा सही आंसर हो जाएगा, ऑप्शन सी। ठीक है बच्चों, क्लियर है क्वेश्चन?